जिस बच्चे ने 2023 में यूजी कोर्सेज में नया एडमिशन लिया है या इवन पीजी कोर्सेज में भी नया एडमिशन लिया है तो उनका बार कोड कब आएगा? देखो यूजी कोर्सेज का रोल नंबर तो आ गया है। आप अपना रोल नंबर जो आपका एडमिशन पोर्टल है वहाँ जाइए और अपना I'd card लॉगिन करके फिर से डाउनलोड कीजिए। आपका I'd card में रोल नंबर आपको लिखा हुआ दिख जाएगा। इस पोर्टल का पासवर्ड अगर भूल गए हो या यूज़र नेम भूल गए हो तो यहाँ पे फॉरगेट का ऑप्शन है, यहाँ जाके फॉरगेट फॉरगेट भी कर सकते हो। अब बात यह है कि काफ़ी बच्चे क्या कर रहे हैं, रोल नंबर तो उनको पता चल गया और हमारे चैनल पर एक वीडियो भी अवेलेबल है कि बार कोड कैसे पता करें एस का। तो उसके लिए जो स्टूडेंट का सेक्शन है, यहाँ जाने के बाद यहाँ पर नो योर बार कोड का ऑप्शन है। तो बच्चे यहाँ पर अपना एस का रोल नंबर और मोबाइल नंबर एंटर करके बार कोड डाउनलोड करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन दिक्कत दोस्तों ये है कि ये वाला जो पोर्टल है, ये अभी उन बच्चों के लिए जिनका एडमिशन 2022 तक का है, उन बच्चों के लिए ये पोर्टल काम करेगा। फ़िलहाल 2023 वाले बच्चों के लिए ये पोर्टल ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो इसलिए 2023 में जिस बच्चे ने एसओएल में एडमिशन लिया हुआ है, उसको अभी थोड़ा सा और इंतज़ार करना पड़ेगा अपने बार कोड के लिए। ठीक है, आपको हो सकता है एसएमएस आ जाए या फिर हो सकता है कुछ टाइम के बाद ये पोर्टल अपने आप ही वर्क करना शुरू हो जाए। बेसिकली इस पोर्टल में होता क्या है, आप अपना रोल नंबर और मोबाइल नंबर डालते हो रजिस्टर्ड वाला, और कैप्चा कोड डालते हो तो ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल नंबर पर बार कोड एस भेज देता है एसएमएस के थ्रू इमीडिएटली। लेकिन 2023 वाले बच्चों के लिए अभी ये लिंक वर्क नहीं कर रहा है। वो क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि अभी हो सकता है बार कोड एस ने आप लोगों के बनाए ही ना हो, जनरेट ही नहीं करे हो। तो थोड़ा सा और आपको इंतज़ार करना है। आपको काफ़ी जल्द आपके मोबाइल नंबर पर या तो एसएमएस देखने को मिल जाएगा, या फिर मैं रिकमेंड ये भी करूँगा कि इस पोर्टल पर आप जाकर बार बार चेक करते रहिए अपने बार कोड के लिए, आपको हो सकता है यहाँ से बार कोड मिल जाए। बाकी बार कोड और रोल नंबर का काम बेसिकली होता ये है कि ये जो स्टूडेंट डैशबोर्ड है इसको एक्सेस करने के लिए होता है, और मेरी समझ में अभी इसकी कोई ज़रूरत आपको नहीं है, तो अभी इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है सर हमारा बार कोड नहीं आया, बार कोड नहीं आया, तो इसकी अभी ज़रूरत लॉगिन करने की आपको बिल्कुल भी नहीं है। आप थोड़ा सा और इंतज़ार कीजिए, जब बार कोड आएगा तो मैं कोशिश करूँगा आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देने की, और आप लोग ये वाला सेक्शन भी रेगुलर इंटरवल पर चेक करते रहिए। फ़िलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.